जै मातादी मित्रो मेरा नाम पंडित प्रकाज जोजी स्वागत है मेरे यूट्यूब फेस्बुक चैनल एस्टो आज में मित्रो आज हम चर्चा कर रहे हैं वीकली वीकली राशी फल यानि सब्ताइक राशी फल चार मार्च से दस मार्च तक बारा राशी की क्या श्ततिय इंद्रहारायत लोचनाय बश्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगंब्राय तश्मे शिकाराय नमस्षिवाय यानि शिवजी की पूजा करने से मोक्ष का लाब होता है आत्मा परमात्मा में विलेईन होती है तो हम शिवजी पूजा कैसे करें इसके बा पूजा आठ मार्च को बता रहा है वो जरू कीजेगा तो आपको अच्छा फल मिल सकता है तो आठ मार्च के दिन महाशिवरात्री के दिन आपको वरत करना है याद रखिएगा उसके बाद अगर आप धन में व्रिद्धी चाते हैं करियर में व्रिद्धी चाते हैं तो पूजा करेगा शिव पुरान में लिखा है तो उसके घर के अंदर धन का भंडार भर जाएगा करियर में उसको उन्ती मिलेगी तो गुड को हलका गरम करके उसमें तेल लगा के गुड का शिवलिंग बनाया जाता है तो उसकी पूजा होती है दूसरा देखा जाए तो पूजा कहते हैं याने कि उसकी अगर आप पूजा करते हैं तो घर के अंदर कलेश किसी भी तरह की नेगेटिव एनरजी कोई भी वास्तु दोशो तो टिक ही नहीं पाएगा तो घर के अंदर आपको पार्थिक शिवलिंग याने नदी के किनारे की मिटी लाके उसका शिव कराषिएक कराने के बाद वही मिटी को आप अपने घर के अंदर गार दीजिएगा आपका वास्तु दोश्करम खतम आपके घर के अंदर नेगिटிव एनरजी हो जाएगी तीसरी चीज मिस्री का शिवलिंग बनाया जाता है और विवाहिक जीवन में शादी नहीं हो पा रही है या फिर कुछ विवाहिक अन्बन चल रही है या विवाहिक जीवन का सुख या संतान का सुख पूंट तरीके से नहीं मिला तो आपको महाशिवरात्री के दिन मिश्री योक्त शिवलिंग बनाया जाता है उसमें सैट डालके उसको कड़ा करके मिश्री का शिवलिंग बनता है तो मिश्री का शिवलिंग की पूजा पाट करके यदि आप अगले दिन उसको प्रभा करेंगे और पती पतनी या जिसकी श उत्सा बहुत करती है संतान से समंदीद विद्या में एकागरुचित्ता के कम यह संतान बीमार बहुत रहती है तो आटे से बना हुआ शीवलिंग आटे के अंदर थोड़ा चना मिक्स करके आटे का बना हुआ शीवलिंग आप महाशिवरात्री के दिन बनाते हैं और पहले में 1-7 के बारे में बात करें तो चार मार्ण से और 10 मार्ण के बीच में यह जो सब्ता है ब्रस्पती देखा जाए तो तो जो तेरा डिगरी के बैठे हैं यानि की सबसे पहले health के बारे में बात करें तो health के अंदर थोड़ा इस सब्ता ENT की problem या आपको कमजोरी वीकनेस आ सकती है सर में दर्द की समस्या थोड़ा बहुत रह सकती है धन की स्तती की बारे में बात करें तो मेश राशी की इस सब्ता धन की स्तती सबसे अच्छी मार्च के अंदर रहने वाली है धन समंदी कोई डील मिल सकती है, कोई डील क्रैक हो सकती है, धन समंदी कोई खुशकबरी मिल सकती है, अचाना कहीं से धन प्राप्त हो सकता है मेस रासी को, और धन थोड़ा खर्च भी सपता संतान पे, परिवार पे, बिजली के आइटमों में आपका हो सकता है, आप परिवा relation पतिपतनी के बारे में बात करेख तो इस सब्तेफ जो आपका partner आपको surprise करेगा यानि आपको कोई ना कोई खुश कबरी अपने से related अपने परिवार से related साथी साथ recommend में आप partner के साथ में shopping करने वाले है या किसी काम में आप होने वाले ऐसा योग नजरा रहा है आप बात करें ब्रिशब राशी के तो यह सब्ता शुक्र बुद्ध और मंगल कहीं ना कहीं इन तीनों की यूद्धी के कारण यह सब्ता थोड़ा सा गर्मी की एस डिटी की प्रॉब्लम ब्रिशब राशी को रह सकती है एलर्जी बात करें तो धनकी स्थती काफी अच्छी है खूब धन इस सब्ता आपको मिलेगा धन संबंदी कोई बड़ी डील बन सकती है या फिर माता-पिता या आपका पाटनर आपको कोई सर्प्राइज गिफ्ट दे सकता है यानि कोई सर्प्राइज गिफ्ट भी आपको मिलना तो पहर या दूसरे अपने ही फ्रांचाइजी के इस्टिटूड में जानना पड़ सकता है करियर में कोई ना कोई ऐसी बात होने वाली है सब्ता कि आपकी इसमाइल आने वाली है वह आप कमेंट करके जरूब देएगा यानि करियर में कोई ना कोई खुशकबरी मिलेगी रिल पार्टनर से वाद विवात होते वे इस सब्ता नजर आ रहे यानि पार्टनर से थोड़ा सा अनबन रहेगी आप बात कर लेते मिथुन राशी की तो इस सब्ता सूरी क्यों देखा जाए तो सूरी आपके नववम भाव में और नववम भाव से फिर वो दसम भाव में धनी की स्वास्ति की स्वास्ति के बारे में बात करें तो इस सब्ता आपका यानि चार से दस मार्च के बीच में आपका स्वास्ति आतियुत्तम रहेगा नित्य संगीत या इस तरह का कॉंसेप्ट में आप सरीक होने वाले कहीं जाने वाले हैं या फिर आपको कहीं ना कहीं उपकरण पर आपका खरचा रहेगा वहन पर आपका खरचा रहेगा याननि वहार अचानक हो सकता जोरी अप dei सब्सक्राइब करियर में देखा जाए तो यह सब्सक्राइब को अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का फल मिलेगा एक तरह किसी क्लाइंट से आपके वाद विवाद हो सकते हैं किसी कलीक अच्छा बुरा दोनों प्रकार का फल मितवराशी को यहां पर मिल रहा है आप बात करते हैं देखा जाए तो partner गर्सित रहेगा अने था relation अच्छा है अब बात कर लेते करकराशी की तो करकराशी के लिए ये सब्ता ब्रस्पती इनको best result देने वाला है यानि पहले स्वास्त के वारे में बात करें तो स्वास्त में ENT की problem आपकी लापरवाई से करकराशी वालों को हो सकती है याद से आपको कुछ लाब होगा यह शेयर है इन्वेश्मेंट से आपको लाब होगा ऐसा योग नजर आ रहा दूसरा कोई रुकावा धन भी इस सप्ता आपको मिल सकता है ऐसा योग नजर आ रहा तो धन संबंदि यह सप्ता कर गराशी का अच्छा है परिवार वहाओ के बारे मे खर्चा हो सकता है बाकी परिवार भाव इस सब्ता अच्छा है परिवार के साथ में किसी शादी समारोब में जाने के भी इस सब्ता योग बनते हैं लव एंड रिलेशन के करकराशी की बात करें तो इस सब्ता आप और आपके पार्टनर कहीं बिजी रहेंगे किसी शॉपिंग में बिजी रहेंगे और इस सब्ता ही पार्टनर के साथ में किसी पार्टी समारोब में जाने के योग बनते हैं यानि रिलेशन के अच्छा ऐ और मित्रों यह तो मैं जनल परिडिक्शन आपको बताता हूं कुछ लोग कहते हैं कि हम पे फूट करी कुछ कहते हैं एक बी बास फूट नहीं करी तो 100% अपर 10.30 चल रहा है जब भी धूब भी अधर 10.30 चलती है तो जनर्र प्रेडिक्शने बिलकुल भी सूट टेली फोनिक अपोन्मेंट ले महाराज वह लेने के बाद आप की मेरे से बात जरूर होगी आपको पाये जरूर दिये जाएंगे देश में विदेश में किसी कोने में बैठे हैं मेरी गारंटी कि आपको पाये जरूर दिये रहेंगे लेकिन आप क्या है कि जनर्र प्रवाई मत करें बहुत ज्यादा प्रॉल्म हा जाएगी तो अपनी कुणड़ी दिखाएं अपनी कुणड़ी चेक कराएं ठीक है ना तो आप जो है अपनी कुणड़ी च्छेक करने चार से और दस मार्च के बीच में काम या धन समंदी कोई बड़ा सुब लाब आपको होगा ऐसा योग नजरा रहा है लेकिन लेकिन सिंग रासी का इस सपता कोट कचेरी या थाने के या सरकारी दफ्तर के चक्कर भी आपको काटने पड़ेंगे याने की काम में और धन में तो लाब हो रहा है लेकिन कोट कचेरी के चक्कर भी आपको भी काटने पड़ सकते हैं उसके योग बन रहे हैं पहले हेल्थ के बारे में बात करें तो इस सपता बीपी थोड़ा हाई हो सकता है रक्त विकार की प्रॉब्लम आपको रह सकती है धन की स्थिति के बारे में बात कर बस एक बार उसको कॉल करनी पड़ेगी, थोड़ा उसको गरम करना पड़ेगा, आपको धन जरूर मिल जाएगा, रुकावा धन आपका मिलेगा, और अचानक आपको कहीं से धन लाब होता हुआ भी नजर आ रहा है, यह याद रखिएगा, करियर के बारे में बात करें तो इस सप्ता बॉस से किसी बात को, किसी टॉपिक को, किसी काम को लेकर हलकी जड़ाप हो सकती है, बाकि यह जो सप्ता है, आपके लिए नॉर्मल रहेगा, आपके काम में आप बेजी रहेंगे, हाँ, मित्रों के साथ में किसी पार्टी समारों में जाने के योग बनते हैं, लेकि बॉस से किसी काम को लेकर थोड़ी वो चड़प हो सकती है रिलेशन्शिप के बारे में बात करें तो यह सब्ता सिंग रासी के लिए नॉर्मल सब्ता है पार्टनर के साथ में विकेंड में घूमने फिरने के योग नजर आ रहे हैं अधूरे काम परिवार के आप करते वे स्मार्च के बीच में शूर्य बुद्ध और मंगल की यूति है आपको करियर में बड़ा लाब्स दे सकती है बड़ी डील दे सकती है यानि यह जो तीन ग्रव की यूति है आपकी कोई ऑफिस मेनेजमेंट बात माल लेंगे आपकी पावर आपकी रुतबा इस सब्ता पूरनी पड़ेगी गैस और ऐसी डिटी की समस्या से कन्याराशी वाले प्रेशान रह सकते हैं धन की इस तदी के बारे में बात करें तो रुकावा धन आपको मिल सकता है धन संबंदी अचानक किसी इन्वेस्टमेंट से आपको लाब होगा या अचानक शेयर या मार्किट से कुछ ना कुछ आपको लाब होता हुआ नजर आ रहा है साती साथ इस सब्ता धन संबंदी रुकावा काम आपका बनता हुआ नजर आ रहा है करियर के बारे में अगर हम बात करें तो कोई नया प्रोजक्ट आप के सिलसले में आपको कहीं पर घुमाया जाएगा ऐसा सफ्सक में क Sharma क्लमे में नया कुछ सीखने को मिलेगा यहनी नया कोई चीजए आप सीखने वाले रिलेशनिशिप के बारे मैं बात करें तो यह सब्वप्त अच्छा नहीं है पार्टनर के साथ में बद्विवात रहेंगे पार्टनर को healthy issue रहेंगे तो कुल मिला के relationship में आपको थोड़ा वानी पे control करना नहीं तो वाद विबाद ज्यादा रहेंगे पांडे जी पांडे जी आपके बहुत उपाय किये जतन भी पहने उससे कुछ फाइदा भी होता है या ऐसे है पहले तो गुरुजी को नम पढ़ा और मैं सज बता हूँ तो मुझे इतना फाइदा हुआ इससे और एक तो मेरी जितने भी मैंने प्रयास किये जो भी मुझे चुक भी दिखाए इनको और बच्चों के लिए जो जो इन्हों ने बोला में वो सब किया बच्चों ने हमने और आज मेरी दोनों बेटियों की शादी होने वाली बड़ी की तो हो गई थी पिछले साल इस बार मेरी छूटी बीटी पी शादी हो रही है तो मुझे यहां के बहुत बहुत अच्छा लगता है मन को शांती मिलती है एक उर्जा अलग से आती है उत्पन होती है गुरुजी को फिर से नमनम पढ़ा अब बात कर लेते हैं तुला राशी की चार मार्श से दस मार्श के बीच में अगर तुला राशी का देखा जाए तो तीन गरे शुक् साथी साथ माता पिता से आपको कोई खुशकवरी प्राप्त होगी माता पिता कोई खुशकवरी सप्ता देने वाले आप बात कर लेते हैं स्वास्त के बारे में तो स्वास्त में भी सप्ता आप अपनी बुरी लतों को कम करने वाले ऐसा योग नजरा रहे साथी साथ अचानक आपको धनलाब होता हुए नजर आ रहा है कोई व騎कथी आएगा अच्छा कासा धनलाब कराएगा अच्छा काउसा डील कराएगा मित्र की रहे से आपको लाब होगा इस सप्ता साथी साथ मकान समंदी रेनुवेशन पे या मकान पे कुछ खर्चा भी आप करने वाले उस पर धन खर्च होगा करियर के बारे में बात करें तो यह सब्ता आपका नौर्मल है यानि करियर में जैसा रूटीन है वैसे आप बीजी रहेंगे पुराने काम को निप्टाने में आप ध् सब्ता आपका रिलेशन्शिप नौर्मल है मतना आपका पार्टनर अपने काम में बीजी आप अपने काम में बीजी रहेंगे यानि दोनों ही पक्ष बीजी रहेंगे और इस सब्ता आप कुछ योजनाय कहीं घुमने जाने की कहीं लिस्टेशन जाने की कहीं दूसरे रहने वाला है अब बात करते हैं बिरेच्छिक रासी की यानि चार से दस मार्ज की बीच में बढ़िए बिरेच्छिक रासी वालो आपका सपता से विप्रीत राज योग बन रहा है यानि कि आपका को रुकावा काम कैंसिल होता हुआ काम जो कैंसिल हो रहा था वो बनने के सब्ता योग नजल आ रहा है यानि अचानक कोई काम बनेगा आपको सर्प्राइज मिलेगा पहला स्वास्त के बारे में बात करें तो इस सब्ता आपको कॉफी गरम चीज़ें त्यागनी पड़ेगी फोड़े- किसी को धन आपको इस सब्ता उधार देना पड़ सकता है लेकिन इस सब्ता धन का फ्लो अच्छा है करियर के बारे में बात करें तो करियर में इस सब्ता सीनियर से या अपने कलीक से किसी टॉपिक को लेकर जबर्दस जड़प इस सब्ता हो सकती हाला कि शाम आते आते वो ये नॉर्मल हो जाएगी बाकि इस सब्ता आप काम में बिजी रहेंगे इस सब्ता आप मित्रों के एडवाइज से कुछ प्रॉपर्टी कुछ कॉमर्शेल चीजे देखने जा सकते हैं उसके योग आपके गुप चुप तरीके से बन रहे हैं साथी साथ रिलेशन्शिप के ब प्रबलम में थोड़ा चिन्तित रहेंगा आप से बात शेयर करेगा यहनि आपका पार्ट्नर अपने परिवार से थोड़ावद परेशान रह सकता आप बात कर हैं स्वाषथ के बारे में बात करें तो इस सपता भी आपके हाथ पेरों में दर्द की समस्या हो सकती है थोड़ा सा नजर में थोड़ा धुंदला पल आ सकता है जिसके लिए आप डॉक्टर पर टेस्ट करा सकते हैं ऐसा योग नजर आ रहा है बाकी स्वास्ते आपका नॉर्मल धन के लिए यह सपता मध्यम रहेगा जैसा चल रहा है वैसा ही चलता रहेगा करियर में देखा जाए तो यह सपता करियर में बिजी schedule रहेगा, market के आपके चकल लग सकते हैं, एक market से दूसरे market में आपको बेजा सकता है, नया काम, नया कुछ सीखने को office के तुरू आपको मिल सकता है, वो उसमें आप थोड़ा busy रहेंगे, relationship के बारे में बात करें तो इस सब्ता आपका partner थोड़ा बिमार रहेगा, यानि कि आप आपके partner को infection या इस्तरी समंदी problem के योग बनते हैं, रक्तविकार के योग बनते हैं, और partner कोई ना कोई शुब समाचार भी सब्ता आपको दे रहा है, लेकिन partner थोड़ा health से परिशान रहेगा, आप बात कर लेते हैं, मकर राशी के लिए देखा जाए, तो इस सब्ता देख नहीं डॉक्टर के पाद ले जाने वाले, यानि बुजरोगों के साथ में ये सब्ता time spend होगा, स्वास्त के बारे में बात करें तो इस सब्ता स्वास्तिया आप मकर राशी का सामान ने है, कोई दिक्कत नहीं, हलकी फुल की गैस की समच्या हो सकती, बाकि सही है, धन की स्थ के बारे में बात करें तो इस सब्ता मकर राशी की धन किस्तती सबसे अच्छी रहेगी, रुका हुआ काम बनेगा, अचाना कोई बड़ी डील बन सकती है, अचाना कोई क्लाइंट उठके आएगा और आपको अच्छा धाजा डील दे सकता है, यानि सब्ता अगर आप मैनत क करते हैं, प्रियास करते हैं तो आपको अच्छी डील मिलेगी, करियर के बारे में बात करें तो यह सब्ता करियर के लिए भी बहुत अच्छा है, काम के सिल्सले में आपको दूसरे सहर की यात्रा करनी पड़ सकती है, लोगों से मीटिंग होगी, वारता होगी और उसका अगर आप लव प्रेमी प्रेमी का जोड़ा है, तो कहीं ना कहीं हिल स्टेशन में जाने के या प्लानिंग करने के इस सब्ता आपके योग नजर आ रहे हैं, तो कुछ मिला के रिलेशन्शिप भी आपका अच्छा रहने वाला है, आपने नीली पहना हुआ है, तो नीली का आपको क्या फल मिला या ऐसे ही बेना हुआ है, जैमाता दी, नीली का मुझे बहुत अच्छा परणा मिला है, गुरुजी के आशिरवाज से मैंने नीली यह दारण किया है, इस से मुझे बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिले हैं, मेरे वेपार में, मेरे काम में, मेरे घर पर प्रवाब मिला है जो बिलकुल अलग है और इसने बहुत ही अच्छा हुझे बात करते हैं कुमब लाची के और बात करने से और ढहिया जब भी आप कीज चलेगी आपकी कुंडली के कितने भी राज योग हों वो एक्टिवेट नहीं होंगे शिप को शनी को शिप का वर्दान याद रखिएगा कि आपकी कुंडली के जितने भी राज योगे वो साड़े-साती धहिया के कारण बिल्कुल जीरो हो जाएंगे ऐसे मैं आपको कुंडली दिखाना जरूरी है याद रखिएगा नहीं तो धाई साल कुछ लोग साड़े साथ साल परिशानी रहते हैं और बहुत ज़्यादा परिशान रहते हैं तो आपको क्या करना यह जो वर्टसप नंबर मे से लोग कमेंट में लिखते हैं इसलिए बोल रहा हूं तो आपको अपनी समस्या का समाधान कैसे मिलेगा आपको टेलिफोनिक उपाए बता के मुझे अपनी प्रॉब्लम बताके तबी तो समाधान मिलेगा यह याद रखिएगा अब बात कर लेते हैं कुम राशी की तो यह नहीं सब्सक्राइग के सब्सक्राइब करें तो आपको करने के लिए और कुछ ना कूछ सिरीज आप स्टाट करेंगा एसा योग नजरा रहा है धनकी श्तिति के अचानक कोई दो नंबर का ओफर दे सकता पार्टनर्शिप yeah a season सब्ता आपके लिए अच्छे नहीं आपको ना तो पार्टनर्शीप में सब्ता काम करना ना दो नंबर का काम करना नहीं तो आपको दिक्कत आएगी आपको चीजें ज्यादा लालाज के चक्कर में आप नुकसान में जा सकते हैं तो यह याद रखे का यह काम ना करें वैसे यह सब्ता आपके लिए नॉर्मल ही रहने वाला है यानि नॉर्मल सब्ता है धन के लिए करियर के बारे में बात करें तो इस सब्ता ग्रहाकों की थोड़ा सा नाराजगी आपको सहनी पड़ेगी और आपके जो प्रोडेक्ट है वो लेट लतीफी रहेगी आपके मिस मेनेजमेंट के कारण थोड़ा सा किसी से बाद भी बाद भी हो जाएगा यानि इस सप्ता करियर में थोड़ा सा नाराजगी क्लाइंटों की रह सकती है या फिर बॉस समय लीट नहीं करें इसलिए रेलेशन्शिप इसलिए बात करें जो आपका पार्टनर आपने माता पिता के घर आपने भाइब्हें के घर आपको भी ले जा सकता है और जा सकता है ऐसा योग रहा है यानि रिलेशंश्टिप रिलेशंश्टिप अच्छा है अब बात करें में राशी कि तो यह जो सब्ता है चार से 10 मार्ज के बीच में भाई आपकी कोई वस्तु चोरी हो सकती है गुम हो सकती तो अपनी सब्स्तु का ध्यान रखे याद रखेगा भीरबाड़ वाली जगापे अपनी चीजें समाल के रखे स्वास्त के बारे में बात करें तो स्वास्ति है जो यूवा लोग है उनका बिल्कुल फिटेंफाइड है अगर आप चालिस से उपर गें तो भाई शूगर आपकी बढ़ कहीं पद्धन निवेश नहीं करना धनानी की योग बने वे यह जैसा चलता है वैसा चलते रहे कोई रिस्क ना ले में बहुत कुछ सहीं नहीं आ चानक कोई न रहर बढ़िघ हो गयाँ एक रखे सिंगर आaran häufig अचा आपके बादाозд worship की रिलेशनिफ्ट के बारे फिरने किसी घर जाने की जो भी योजना है आप दोनों बना रहे तो वो कैंसिल होती भी नजर आएगी हाँ एक आद आप बर्दडे पार्टी शादी फंक्शन में पार्टनर के साथ जा सकते हैं बाकी यह सब्ता रिलेशन्शिप के लिए नॉर्मल है मित्रो इस कारेकर में ब